Great morning my dear friends. दोस्तों, इस दुनिया में तो 100% लोगों को सक्सेसफुल होना है, लेकिन उनमें से केवल 5% लोग ही सक्सेसफुल बन पाते हैं और 95% लोग फेल हो जाते हैं। तो क्या फर्क है दोस्तों इन दो कैटेगरी में? क्या इनमें कुछ विजन का फर्क है, क्या इनमें कुछ प्रयास का फर्क है, या इनमें कुछ एनर्जीज का फर्क है, या फिर इनमें कुछ ऐसी क्वालिटी है कि जो उनको सक्सेसफुल बना देती है? तो जी हाँ दोस्तों, 5% लोग जो सक्सेसफुल बन पाते हैं उनमें कुछ क्वालिटीज जो होती है या डिफरेंट क्वालिटीज होती है। इसके बारे में आपने तो बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर से सुना होगा या बुक्स भी पढ़ी होगी। ट्रेन के डिब्बे अगर ट्रैक पे खड़े हैं और वो अपने आप मुंबई तक पहुंच जाएंगे, ऐसी सोच रखना गलत है, क्योंकि जब तक उसे प्रॉपर पावरफुल इंजन हम लगाते नहीं है तब तक वो अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचेंगे नहीं दोस्तों। वैसे ही उसी तरह जब तक आप अपने आप को पावरफुल प्रॉपेल्ड इंजन का पावर देते नहीं है तब तक आप अपने लक्ष्य तक पहुंचेंगे नहीं दोस्तों। यही सक्सेस का एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, फॉर्मूला है। सक्सेस के यही टिप्स ध्यान में रखते हुए हम आपसे पूछना चाहते हैं कि क्या आप एक successful exporter बनना चाहते हो? क्या आप में एक successful exporter बनने के लिए जो बर्निंग डिजायर, जो चाहत, जो ड्रीम, गोल, विजन एंड प्रयास, ये सारी करने की चाहत है? क्या आप में कमिटमेंट और कंसिस्टेंसी जैसे क्वालिटी का अस्तित्व है? क्या आप सक्सेस के लिए जो प्रूवन Steps है उसको फॉलो करना चाहते हैं और उसको अमल करना चाहते हैं? दोस्तों, अगर ये सारे सवालों का जवाब अगर हाँ है तो दोस्तों हम आपके लिए लेके आए 10 simple steps for becoming a successful exporter. 10 simple steps आपको लेने हैं और ये Steps आपको बार-बार लेने हैं, because repetition is the mother of proficiency, expertise. क्योंकि जब एक चीज आप बार-बार करते हो तो आप उसमें प्रोफिशिएंट हो जाते हो, एक्सपर्टाइज हो जाते हो। तो जब आप एक्सपर्टाइज हो जाते हो तो सक्सेसफुल बनने की जो आपकी रेशोज है ये 100% बढ़ जाते हो। तो कौन से ऐसे Steps है दोस्तों, 10 Steps जो हम आपसे शेयर करने वाले हैं। तो हम यहाँ पे 10 जो Steps है यहाँ पे आपके लिए डिस्प्ले कर रहे हैं। दोस्तों, इसमें से फर्स्ट स्टेप जो है नंबर वन, ये है EXIM knowledge, skills and wisdom and then setting up the business entity. तो इसका मतलब यह है दोस्तों कि आपको सर्वप्रथम export import और उसके रिलेवेंट जो सब्जेक्ट्स है जैसे कि कस्टम्स, जीएसटी एंड फेमा, इस रिलेटेड सब्जेक्ट का डीप नॉलेज लेना है, क्योंकि जब तक आप ये डीप नॉलेज लेते नहीं हो, उसके रिलेटेड Skills अडॉप्ट करते नहीं हो, उसके रिलेटेड विजडम्स क्या है इसके लिए अवेयर नहीं होते हो, तब तक आप एक successful exporter बनने की जो आपकी चाहत है उसको पूरा नहीं कर सकेंगे। इसलिए ये first step is very important in becoming a successful exporter. दोस्तों, ये अगर आप हमसे जुड़ते हैं, हमारे मेंटोरिंग प्रोग्राम्स हमने रिसेंटली लॉन्च किए हैं जो आप हमारी वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं। ऑनलाइन मेंटोरिंग प्रोग्राम जिसमें सिक्स मंथ्स और ट्वेल्व मंथ्स के मेंटोरिंग प्रोग्राम्स है, उसमें अगर आप एनरोल करते हैं, रजिस्टर करते हैं, तो हम आपको ये कॉन्फिडेंस दिलाते हैं कि एक दिन आप successful exporter बन के ही रहेंगे, क्योंकि ये सिक्स मंथ्स और ट्वेल्व मंथ्स पूरा पीरियड हम आपको हैंड होल्डिंग देंगे। हम आपके साथ सारी चीजें जो है export import रिलेटेड ये शेयर करेंगे, प्रैक्टिकल्स इसके लिए हो गए और कुछ फ्री बिजनेस टूर्स भी हो गए इसमें। तो इसीलिए आप इस पे एनरोल करेंगे तो आपको एग्जॉस्टिव नॉलेज इसका आ जाएगा, Skills आ जाएंगे और विजडम भी इसका आ जाएगा दोस्तों, क्योंकि नॉलेज अगर आता है तो Skills भी चाहिए आपको, और अगर विजडम नहीं है आपके पास तो ये नॉलेज और Skills किस तरह से कहाँ पे और किस क्वांटम में यूटिलाइज करना, इसका भी आपको जो विजडम चाहिए वो आएगा नहीं दोस्तों, क्योंकि application of knowledge and skills is called the wisdom. तो सेकंड एस्पेक्ट की तरफ बढ़ते, Export Products Selection. तो Export Products Selection आपको एक पांच प्रोडक्ट्स ऐसे सिलेक्ट करने हैं कि जो आपको मैक्सिमम प्रॉफिटेबिलिटी दे, जो आपके नजदीक हो और जिसकी क्वालिटी अच्छी हो, लॉजिस्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू आपको कम ट्रांसपोर्टेशन लगे, कम खर्चा लगे और जिसकी कॉस्ट भी आपको लैंडेड कॉस्ट कम हो और सप्लायर्स भी इजीली अवेलेबल हो। इस तरह के पांच प्रोडक्ट आपको सिलेक्ट करना है। ये पांच प्रोडक्ट सिलेक्ट करने के बाद आपको फिर नेक्स्ट स्टेप आएगी, लेकिन ये प्रोडक्ट के रिलेटेड रिसर्च आपको करना है। तो दोनों रिसर्च आपको करना है, local research as well as international research. तो ये दो एस्पेक्ट इसमें कवर जाते हैं, ये local research as well as international research. Third जो स्टेप है दोस्तों, ये है suppliers and supply market selection, local and third party या थर्ड कंट्री। तो सप्लायर्स के सिलेक्शन करने हैं दोस्तों। एक तो सप्लायर्स आप within the India and out of India, दोनों तरह के सप्लायर्स आपको ढूँढने हैं। सप्लायर्स कम से कम आपको जो 10 सप्लायर्स आपको एक प्रोडक्ट के लिए आपको कम से कम ढूँढने हैं। उसके बाद फाइनल जो होगा आपको कम से कम एक प्रोडक्ट के लिए 3 या 2 सप्लायर्स आपके फाइनल होंगे। तो ये आपको मिनिमम आपको 5 प्रोडक्ट के लिए 5 तो सप्लायर्स आपको ढूँढने ही होंगे। तो 5 लोकल सप्लायर्स एंड 5 थर्ड कंट्री सप्लायर्स आपको रिसर्च करना है, ढूंढना है, फाइंड आउट करना है और इसके रिलेटेड जो रिक्वायरमेंट्स है ये आपको फॉलो करनी है। तो ये ज़्यादा डिटेल्स हम यहाँ पे शेयर नहीं कर सकेंगे, लेकिन जब आप कोर्स हमारा मेंटरिंग प्रोग्राम ज्वाइन करेंगे तो हम ये सारी बातें आपको इन डेप्थ सिखाएँगे। तो फोर्थ स्टेज जो है दोस्तों, तो फोर्थ स्टेप आपको Export Products Selection हो गया। तो export प्रोडक्ट की landed cost and FOB value of export, ये दोनों आपको कैलकुलेट करना है। मतलब फर्स्ट आपको आपकी landed cost of the product आपको कैलकुलेट करना है, उसके बाद एफओबी वैल्यू ऑफ export ये कैलकुलेट करना है। इसका मीनिंग ये होता है दोस्तों कि जो भी आप प्रोक्योरमेंट करने वाले हैं आपके सप्लायर से, उनसे आपको वैलिड कोटेशंस लेके रखने हैं। वैलिड कोटेशंस के बाद आपको उसकी लैंडेड कॉस्ट कैलकुलेट करनी होगी कि आपको प्रोक्योरमेंट कॉस्ट कितनी पड़ने वाली है। तो प्रोक्योरमेंट कॉस्ट कैलकुलेट करने के लिए आपको डिलीवरी टर्म्स का भी एक ख्याल रखना होगा, क्योंकि डिलीवरी टर्म जो है कि एक तो होंगे उसके फैक्ट्री पे या उसके प्लेस पे, उसको हम एक्स वर्क बोल सकते हैं। उसके बाद डोर डिलीवरी आपके प्लेस पे अगर उसने डिलीवरी दिया तो डोर डिलीवरी बोल सकते हैं, या फिर पोर्ट पे अगर वो डिलीवरी देता है तो पोर्ट डिलीवरी हो सकता है। तो इस तरह से based on the place of delivery आपको उसके कॉस्टिंग के कोटेशंस लेने हैं। कोटेशंस लेने के बाद आपको ये सारी जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट और ये सारी इंक्लूड करके आपको लैंडेड कॉस्ट कैलकुलेट करनी है दोस्तों। एक बार लैंडेड कॉस्ट आप कैलकुलेट कर लेते हो दोस्तों इसमें, तो फिर आपको आपकी प्रॉफिटेबिलिटी उसमें ऐड करनी पड़ेगी। जैसे कि आप 30% प्रॉफिटेबिलिटी ऐड किया, 40%, 50%, 60%, ऐसे चार एक स्लैब आप रख के आपकी जो प्राइस है, लैंडेड कॉस्ट पड़ी है सप्लायर के वाइज, तो सप्लायर वाइज आपको एक चार्ट बनाना पड़ेगा प्रोडक्ट को, प्रोडक्ट वाइज। तो एफओबी वैल्यू जनरली स्पीक आउट होती है एक्स सी पोर्ट या एक्स एयरपोर्ट। तो अगर आप सी से भेजने वाले हैं तो सी पोर्ट और एयर से भेजने वाले हैं तो एयरपोर्ट। तो F O B J N P T I से बोल सकते हैं हम, क्योंकि हम मुंबई के नजदीक है। जो भी जो exporter है, जो जिसके नजदीक जो सी पोर्ट है या एयरपोर्ट है, उससे वो जनरली export करता है। तो क्योंकि लॉजिस्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू ये कॉस्ट भी बचाता है, तो हमारे लिए जेएनपीटी नजदीक है, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट, इसलिए हम एक्स जेएनपीटी या ex ACC air cargo customs Mumbai, इस तरह का कोटेशंस जो है कि एफओबी वैल्यू का देंगे। तो इसमें एफओबी वैल्यू में कैलकुलेट करते समय आपको बाकी सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा कि लैंडेड कॉस्ट तो आपको हो गई, उसके बाद आपकी प्रॉफिटेबिलिटी जो उसमें ऐड हो जाएगी, प्लस उसमें आपको जो कस्टम्स क्लियरिंग चार्जेस है, बाद में पोर्ट चार्जेस है, टर्मिनल हैंडलिंग चार्जेस है, एंसिलरी चार्जेस है, ये सारे जो चार्जेस है ये आपके इसमें एफओबी वैल्यू में ऐड हो जाएंगे और आपकी उसमें प्रॉफिटेबिलिटी रहेगी। तो ये जैसे कि हमने कहा कि प्रॉफिटेबिलिटी फोर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट, इस तरह से आपको चार्ट बना के रखना है। तो ये हो गई है अपनी दो, दोस्तों फोर्थ स्टेज। तो फोर्थ स्टेप पे आपने क्या किया कि आपने export प्रोडक्ट सिलेक्ट किया था ऑलरेडी, उसका प्रोक्योरमेंट कॉस्ट कैलकुलेट किया और एफओबी वैल्यू कैलकुलेट की। फिफ्थ स्टेप में दोस्तों आपको क्या करना है, आपको इंपोर्टर्स एंड बायर्स मार्केट ढूंढना है। तो जैसे हमने पहले बताया सप्लायर मार्केट्स ढूंढना है, सप्लायर और सप्लायर मार्केट्स, यहाँ पे भी आपको बायर्स एंड बायर्स मार्केट ढूंढना है। तो कम से कम दस आपको हर एक कंट्री से दो बायर्स आपको ढूंढने हैं। रिसर्च करना है उस पर कि कौन से प्राइस पे वो import कर रहे हैं, कौन से प्रोडक्ट कहाँ से import कर रहे हैं, कौन से सप्लायर से import कर रहे हैं, कौन से कंट्री से import कर रहे हैं, क्या डिलीवरी टर्म्स है, क्या पेमेंट टर्म्स है उनकी। जैसे सप्लायर के लिए आपने ये सारी स्टडी की, वैसे ही स्टडी आपको बायर्स सिलेक्शन के समय में भी करनी है, रिसर्च करनी है। तो ये स्टडी के बाद फिर आपको कम्युनिकेट करके बायर से उनसे कोटेशंस भेजना है आपसे, या उनसे फिर ऑफर्स लेना है। वाइस वर्सा ये चीज चलती है, आप इधर कोटेशन भेजेंगे या फिर वो आपको ऑफर देंगे। जब ऑफर निगोशिएट हो जाएगी या कोटेशन निगोशिएट हो जाएंगे, तब आप जो है कि आप अगर एग्री होते हैं सर्टन प्राइस पे, डिलीवरी टर्म्स पे, पेमेंट टर्म्स पे, तो फिर आपके लिए परचेस ऑर्डर वो रिलीज करेंगे और फिर आप उसका कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। ये हो गई दोस्तों स्टेप नंबर फिफ्थ, जहां पे आपको वैलिड कॉन्ट्रैक्ट मिल गया है, वैलिड परचेस ऑर्डर मिल गई है। उसके बाद आपको प्री शिपमेंट फाइनेंस, या फिर पोस्ट शिपमेंट export फाइनेंस की जरूरी पड़ती है। आपको बैंक में आपके अप्रोच करना पड़ेगा, वहाँ जाके आपको बात करनी पड़ेगी और प्री शिपमेंट और पोस्ट शिपमेंट फाइनेंस के लिए उनसे बात करके आपको एस्टेब्लिश करना पड़ेगा प्री शिपमेंट या post shipment finance. Normally credit facilities दो तरह की होती है, एक कैश क्रेडिट एंड एक वर्किंग कैपिटल जो क्रेडिट है, fund based and non fund based. तो फंड बेस्ड में generally working capital and cash credit facility आती है। वर्किंग कैपिटल में टर्म लोन जैसे एस्पेक्ट होते हैं और कैश क्रेडिट में generally one short term loans के लिए कैश क्रेडिट फैसिलिटी होती है वन मंथ्स के लिए, और नॉन फंड बेस्ड में letter of credit and bank guarantee आती है। तो ये सारी बातें हम डिटेल में आपको जब हम हमारे मेंटरिंग प्रोग्राम्स आप ज्वाइन करेंगे तब हम आपको पूरी आइडिया दे देंगे। आगे के स्टेप से दोस्तों, seven step, appointment of CHA, customs broker, goods transport agency and freight forward agency. तो अगर आपके टर्म्स डिफरेंट है एफओबी से तो आपको फ्रेट फॉरवर्डिंग एजेंट्स का मदद लेना पड़ेगा फ्रेट और इंश्योरेंस के लिए, या फिर आप सीएचए और गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी हायर करके आपका काम चल जाएगा। तो सेवन स्टेप आपको ये करना है। एट स्टेप जो है आपको ये बताती है कि आपको ये सारा आपको export ऑर्डर मिल गया, आपने अपॉइंट कर दिया सीएचए और गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी को। अभी आपको एग्जीक्यूटेबल प्लान बनाना है, एग्जीक्यूटेबल export प्लान, और उसको अमल करना है कहाँ तक, जब तक आपकी डिलीवरी नहीं हो जाए export शिपमेंट की, तब तक आपको इसका एग्जीक्यूशन करना है। तो इसमें डिटेल में हम ज़्यादा जाएँगे, लेकिन आपको हम बताते हैं कि इसका रिवर्स कैलकुलेशन करना पड़ता है कि कस्टमर्स को कौन से समय में उसके प्लेस ऑफ जो भी प्लेस है उसको वहाँ पे डिलीवरी चाहिए। तो इसमें सारे चीज अकाउंट करने पड़ते हैं कि जैसे कि वेसल्स के शेड्यूल्स क्या है, ट्रांसपोर्टेशन का टाइम क्या लगता है, जो हमारे प्लेस या सप्लायर के प्लेस से अगर निकलेगा और पोर्ट तक जाएगा तो उसके लिए टाइम कितना लगेगा, पोर्ट में कितने दिन रहेंगे या क्लियरेंस के लिए कितना टाइम लगेगा, readiness of goods at the site, supplier site कब तक होगा, कितने दिन लगते हैं मैन्युफैक्चरिंग या जो भी कमोडिटी के जो नेचर है उस पर, ये सारी बातें आपको ध्यान में रखिए। और packing aspects, primary packing, secondary packing, tertiary packing, palletize और नॉन पैलेटाइज, ये सारी बातें ध्यान में रख के आपको एग्जीक्यूटेबल प्लान बनाना पड़ेगा और उसको एग्जीक्यूट करते जाना पड़ेगा। ये है एट स्टेज। नाइन्थ स्टेप पे आपको क्या करना पड़ेगा, नाइन्थ स्टेप पे आपको एक्चुअल डे ऑफ शिपमेंट जिस दिन है उस दिन की पूरी जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करनी पड़ेगी, क्योंकि पैकेजिंग के लिए जो है कि आपको वहाँ खुद जाके देखना है पैकेजिंग करेक्ट हुई है कि नहीं, primary packaging, secondary packaging, tertiary packaging, in house inspection हुआ है कि नहीं, गुड्स बराबर क्वालिटी के है कि नहीं, थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन अरेंज करना पड़ेगा, प्लांट एंड क्वारंटाइन अरेंज करना पड़ेगा, कंटेनर अरेंज करना पड़ेगा, उसके बाद सेल्फ सीलिंग होगा, plant and quarantine and fumigation की एक्टिविटी होगी। इसके अलावा वहाँ sealing, supervision, self supervision and sealing होगी। उसके बाद गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी को डॉक्यूमेंट्स जो है कि ये डॉक्यूमेंट्स आप उसको हैंड ओवर करेंगे, जो export के डॉक्यूमेंट्स, शिपमेंट्स के डॉक्यूमेंट्स हैंड ओवर करेंगे। उसके बाद कंटेनर जो है कि स्टफिंग किया हुआ कंटेनर जो है, लोडिंग किया हुआ कंटेनर, ये सी पोर्ट तक जाएगा। नॉर्मली एयर कंटेनर्स ये नॉर्मली जो भी फैक्ट्री है या अदर प्रीमाइसेस है वहाँ जाते नहीं है, सी कंटेनर्स ही जनरली मूव होते हैं। तो नाइन्थ स्टेप ये हो गया दोस्तों। टेंथ स्टेप क्या है? तो टेंथ स्टेप में आपको जब कंटेनर पोर्ट में पहुँच जाता है तो आगे की जो एस्पेक्ट है, कस्टम क्लियरेंस बोलते हैं उसे हम, जब export के समय में कस्टम क्लियरेंस होता है उसे export कस्टम क्लियरेंस बोलते हैं। और उसके लिए जो डॉक्यूमेंट्स हमने बनाए हैं ये कस्टम्स जो सी एच है उनको भेजने पड़ते हैं। भेजने के बाद जो कस्टम क्लियरेंस की प्रोसेस वो कंप्लाई करता है। उसके बाद फिर वहाँ के जो एस्पेक्ट है पेमेंट से रिलेटेड सभी सी एच ए संभालता है। हमें फिर डॉक्यूमेंट्स जो है कि जैसे कि bill of lading, shipping bill, ये हमें मिलते हैं। उसके बाद ये डॉक्यूमेंट्स हम जो बायर्स है इनको भेजते हैं, कस्टमर को भेजते हैं। और उसके बाद पेमेंट्स आता है। पेमेंट्स आने के बाद हमें फेमा के जो रूट से, फेमा का जो लूप है ये क्लोज करना पड़ता है, क्योंकि जो भी हमने डॉक्यूमेंट्स भेजे, शिपिंग बिल बनाया, एक्सचेंज कंट्रोल फॉर्म्स भरा, उसके बाद उसकी जो पेमेंट आई है, ये पेमेंट आई और उसके रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स, इसके ये सारी चीजें हमें ऑथराइज डीलर्स जो फेमा के अंदर आते हैं उनको सबमिट करना पड़ता है। और फिर वो उसकी जो ऑथेंटिसिटी है चेक करके उसको आरबीआई को रिपोर्ट करते हैं। तो ये हो गया टेन स्टेप। तो ये दस स्टेप दोस्तों हमने आपसे शेयर किया। ये दस स्टेप आपको बार बार लेने पड़ेंगे दोस्तों, क्योंकि फर्स्ट स्टेप में आप क्या करते हैं, फर्स्ट स्टेप में आपको नॉलेज आ जाता है, स्किल आ जाता है, विजडम आ जाता है, और फिर आपकी जो business Entity है वो सेटअप कर देते हैं आप। तो जब business Entity आप सेटअप कर देते हैं तो दैट इज द प्लिंथ, आप प्लिंथ बना लेते हो और प्लिंथ बनाने के बाद आपको बिल्डिंग खड़ा करना इजी हो जाता है। तो फर्स्ट एस्पेक्ट जो है, फर्स्ट स्टेप जो है, ये आप इसमें प्लिंथ बनाते हो और बाकी दो से लेके दस स्टेप ये बार बार रिपीट करते हैं तो उसमें धीरे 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 बिल्डिंग खड़ी करते हो। और जब एक बिल्डिंग पूरी तरह से खड़ी हो जाती है तो मतलब आप एक successful exporter बन जाते हो दोस्तों। जैसे कि हमने कहा कि repetition is the mother of success या प्रोफिशिएंसी, तो इसी तरह से आपको ये बार बार करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल मिलने की गारंटी मिल जाती है दोस्तों। एक और चीज हम आपसे बताना चाहते थे कि हमने recently free EXIM education series का डिक्लेरेशन किया है। उस बेसिस पे हमारे इस तरह के वीडियोस बार बार आते रहेंगे, इसलिए हम आपको रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस कीजिए ताकि इस तरह के वीडियोस आपको बार बार मिलते रहेंगे। उसके अलावा सोशल मीडिया के सारे लिंक्स और वेबसाइट के लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मेंशन कर करे हुए हैं, वहां जाके आप विजिट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं और कमेंट्स भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए सब्जेक्ट के साथ, तब तक के लिए विदा दीजिए। Thanks a lot, have great day.